हेलो बच्चों कैसे हैं आप बच्चों आज हम पढ़ेंगे कट्सा साथ विज्मान यानी साइन्स का पहला चैप्टर पादपों में पोशन आप देख रहें ने आपर यह आपका विज्मान के अंतरगैत पहला ध्याइद पादपों में हम आपको बताएंगे बच्चों इस पार्ट से सμबंदित प्रस्नु के उत्तर लेकिन उससे पहले आईए एक नज़र डाल लेते हैं पार्ट पर आप इस पार्ट को जरूर से जरूर पढ़ लें इससे होगा कि जो यहाँ पर आपको प्रस्णों के उत्तर बताए जाएंगे उन्हें आप अच्छे से समझ पाएंगे आप चाहें तो अपनी पाठे पुस्तक से पाठ को पढ़ सकते हैं और चाहें यहाँ से आप वीडियो को लोग करके पूरे पाठ को जरूर से जरूर पढ़ ले और उसके बाद हम आपको बता रहे हैं यहाँ पर इस पाठ से समझ प्रस्णों के उत्तर जिने आप अपनी पच्छो तो चैनल को भी सब्सक्राइब आउसे कर दें बेल आइकन भी दबा दें ताकि आने वाली परतेग पाठ की वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे और यह देख रहे हैं आप यहाँ पर यह बहुत सारे प्रस्ण है इस पाठ में हम आपको इन सारे प्रस् प्रस्णों के उत्तर तो बच्चो आपको एक बार फिर से याद दिला दें आज हम पढ़ रहे हैं कक्सा साथ विज्ञान यानि साइन्स का पहला चेप्टर पादपुमें पोसन और हम आपको बता रहे हैं इस पार्ट से सम्मंदित प्रस्णों के उत्तर अभ्यास सीका कुछ मुख्य बिंदों के साथ इसकी जुए आप इने याद करेंगे नंबर एक आपने इस पार्ट में पढ़ा था बच्चो सूर्य सवी सजी प्राणियों के लिए उर्जा का चरम सुरोत है यानि की सवी प्राणियों को जीवन देने वाला है नंबर दो हरे पौदों में भोजन ससलेशन की परक्रिया सूर्य के प्रकास की उपस्तिति में होती है जिसे प्रकास ससलेशन कहते हैं समझेगे आप किसे कहते हैं प्रकास संसलेशन हरे पौदों में भोजन संसलेशन की परक्रिया सूर्य के प्रकास की उपस्तिती में होती है जिसे क्या कहते हैं प्रकास संसलेशन आगे अगला पॉइंट है कलोरोफिल सूरे के प्रकास की उर्जा को ग्रेहन करने में सायता करता है पांचवां कारवन डायाकसाइड एवं जल प्रकास संसलेशन के लिए कच्चे माल का कारे करते हैं और आपने पढ़ा था ऑक्सिजन जो सभी सजी प्राणियों के जीवन के लिए अतियाओ सेक है प्रकास संसलेशन की किरिया दोरान बनता है यानिकि प्रकास संसलेशन की किरिया के दोरान बनता है पौदे प्रकास संसलेशन के दोरान बोजन के रूप में कार्वो हाइडरेट्स बनाते हैं याद रखें अगला पॉइंट है पत्यों में स्टार्च यानिकि जिसे मंड कहते हैं मंड की उपस्तिती प्रकास ससलेशन का होना दर्साता है अगला पॉइंट है कार्वो हाइड्रेट्स कार्वन हाइड्रोजन एवं ऑक्सीजन से बना होता है अगला पॉइंट याद रखेंगे मर्दा में कुछ जीवान होते हैं जो गैसी या नाइट्रोजन को उप्योगी रूप में परिवर्चित कर देते हैं और इसे मर्दा में छोड़ देते हैं अगला पॉइंट है बच्छो कीटों के भख्षन करने वाले पॉदूं को कीट वक्सी पादब कहते हैं क्या कहते हैं यह हैं कीट वक्सी पादब 12 पॉइंट आपके लिए कुछ जीव एक दूसरे के साथ रहते हैं तथा आवास एवं पोसक तत्व एक दूसरे से बांडते हैं। इन्हें क्या कहते हैं सहजीवी संबंद। सहजीवी संबंद किसे कहते हैं कुछ जीब जो एक दूसरे के साथ रहते हैं और आवास पोसक तत्व एक दूसरे में बांडते हैं। तेरोवा पॉइंट आपके लिए लाइकेन, सहजीवी संबंद का एक उधारन है, कार्वो हाइड्रेट्स, प्रोटीन, वसा, बिटाइमिन एवं खनीज हमारे भोजन के संगठक होते हैं, और अंतिम और आखरी पॉइंट आपके लिए हमारे सरीर के लिए भोजन के संगठक आउसक होते हैं, जिनने पोसक कहा जाता है, तो ये बच्चो आप ध्यान देंगे, ये कुछ आपके लिए मुख्य बिंदू थे, इस पार्ट से संबंदित, आप इन्हें पार्ट में से देख सकते हैं, और इन्हें अच्छे से याद रखें, इस पार्ट में आपको और भी बहुत सारी जानकारियां मिली होंगी, तो आप उन्हें पढ़ सकते हैं, इसके बाद बच्चो हम बात करने हैं यहाँ पर इस पार्ट से संबंदित प्रसनों के उत्तरों की, तो चलिए देख लेते हैं, पार्ट के अंत में आप देख सकते हैं, सबसे पहला प्रसन आपके जीवों को खाद देख की आओ सकता क्यों होती है, क्यों होती है बच्चो आपको भी खाद देख की आओ सकता होती है, सबी परकार के जीवों को होती है, उतर में लेखेंगे जीवों को खाद देख की आओ सकता निम्न कारणों से होती है, और हेडिंग डाल सकते हैं आप, न अमित उर्जा परदान करने के लिए किसकी आऊ सकता होती है खादे की आऊ सकता इसके बाद दूसरा प्रसने बचो पर जीवी एवं मिर्त जीवी में अंतर इसपस्ट कीजिए तो जानते हैं आप पर जीवी और मिर्त जीवी क्या क्या होते हैं चलिए उतर में देखते हैं उत रहते हैं यानिकि दूसरों के सरीर में इसके बाद मिर्त जीवी की बात करते हैं यहाँ पर तो आप लिखेंगे मिर्त जीवी और हेडिंग डाल देंगे परजीवी और मिर्तीजीवी में क्या अंतर है तो आप लिख सकते हैं तीसरा प्रस्ण शुरू होता है आप पती में मंड यानि स्टार्च की उपस्तितिका परिक्षन कैसे करेंगे तो कैसे करेंगे उतर लिखेंगे नमबर एक पतियों पर आयोडीन विलियन की बूंदें गिराकर हम मंड की उपस्तितिका परिक्षन कर सकते हैं और नमबर दो जब आयोडीन विलियन मंड यानि स्टार्च के संपर्क में आता है तो एक गहरा निला रंग नजर आता है तो इस प्रकार से आप परिक्षन कर सकते हैं यह तीसरा प्रस्ण था और उसका उतर चोथा प्रस्ण बच्चो हरे पादपों में खाद्य संवेशन परकरम का संचिप विवरन दीजिए उतर में लिखेंगे आप नमबर एक पादपों में खाद्य संवेशन प्रकास ससलेशन की किरिया द्वारा संपन होता है और नमबर दूसरा लिखेंगे प्रकास ससलेशन के दोरान पत्ती की क्लोरोफिल युक्त कोशिकाएं सूर्य के प्रकास की उपस्तिति में कारवन डायाकसाइड एवं जल से कारवो हाइडर्स का ससलेशन करती है तो इस प्रकार से आप लिख सकते हैं ये चौता प्रस्ण अपका उसका उत्तर और बात करते हैं यहाँ पैंचोवा प्रस्ण बच्चो किसी परवह चितर की सायता से दरसा ये कि पादप भोजन के मूलबूत श्रोथ है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अपनी पाटे पुस्तक में कहाँ पर चित्र 1.2 में यह चित्र आपके सामने बच्चो इस परकार का आपको आपकी पाटे पुस्तक में एक चित्र दिखाई देगा आप उसे बना सकते हैं या उसकी photo state करके अपनी copy पर लगा सकते हैं तो यह आपका उत्तर हो जाएगा जिस परकार से यह पांचवाँ प्रस्न है इसका उत्तर आप लिख सकते हैं अगला है बच्चो छटा प्रस्नियां पर रिक्त अस्तानों की पूर्ति कीजिए और कह है आपके लिए क्योंकि हरे पादप अपना खाद्य स्वयम बनाते हैं इसलिए उन्हें और क्या कहते हैं यहाँ पर आपको लिखना होगा कहते हैं और खै इसी प्रकार पादपों द्वारा समवेशित खाद्य का और भंडारन इसके बाद यहाँ पर आपको लिखना है के रूप में क्या जाता है यहाँ पर क्या क्या लिखना है हम आपको भी बताते हैं आप देखते रहें प्रसनों को गय में प्रकास ससलेशन के प्रकरम में जिस वरनक द्वारा सौरूर जा संगरीद की जाती है उसे क्या कहते हैं यहाँ पर आपको लिखना होगा और गय है प्रकास ससलेशन में पादप वाईव मंडल से यहाँ पर लिखना आपको क्या लेते हैं तथा किस चीज का उत्पादन करते हैं तो यहाँ पर आपको दो अप्सन देने उत्तर में आप इस परकास से लिखेंगे पहले वाले कह वाले में लिखेंगे स्वपोसी, खह वाले में मंड और गह वाले में कलोरोफिल और गह वाले में कारवनडा याकसाइड और खाद्या तो इस परकार से आप अपने उत्तर लिख सकते हैं यहाँ आप वहाँ पर भरें जहाँ पर आपको रिक्तस्तान दिखाई दे रहें बच्चों यहाँ पर जुए कह खह गय में जो रिक्तस्तान है यहाँ पर आप इन सब को लिख सकते हैं जो आपको उत्तर में यहाँ पर दिखाई दे रहें इसके बाद सातों अप्रसने है निम्न कथनों से सम्मंद परवाशित सब्द बताईए तो यहाँ पर जो है कह देख रहे हैं आप यहाँ पर पीत दुरवलतने वाला परजीवी पादव और खै है एक पादव जिसमें स्वपोसन एवं बिसमपोसी दोनुही प्रणाली पाई जाती है गह है हुए रंद्र जिनके द्वारा पत्यों में गैसो का आदान परदान यान प्रणे और कह खैगे यहाँ पर तीन प्रणे और तीनों के उतर आप यहाँ से लिख सकते हैं आट कहीवाले में यहाँ पर पूचा है कीटों को पकड़ कर अपना अहर बनाने वाले पादव का नाम क्या है और यहाँ पर भी आपके लिए चार उप्षन है, सही उप्षन कौन सा है, उत्तर लिखेंगे आप, नमबर एक का उत्तर लिखेंगे, कह का, पर जीवी का, और दूसरा लिखेंगे, घट बढ़नी, यानि फीचर पादप का, तो यहाँ पर देख सकते हैं आप, नमबर एक का यहा पर हो गए, पर जीवी, तो यहाँ पर आप सही का चिन लगा देंगे, और इसके बाद खैवाले में लगाएंगे आप, यहाँ पर घट पढ़नी पर सही का चिन लगा सकते हैं, यहाँ आपका उत्तर हो जाएगा, इसके बाद नववा प्रसन हैं यहाँ पर, कॉलम A में दि जीवान, नाइट्रोजन, परपोसित, अमरवेल, घट पढ़नी, जन्तु और यहाँ पर पत्ती, कीट वक्सी और यहाँ पर परजीवी, तो इनका मिलान करना आपने किस परकार से करेंगे, चलिए देख लेते हैं, उत्तर में आप इस परकार से लिखते हैं, कह के साथ मिला इसके बाद, बच्यों, दसवाँ प्रस्णा आताा, आपका निमन कथ्नों में से, सत्य एवं असत्य कथ्नों का चैन कीजिए, और आपने चैन करना है, कौन सा सही है, कौन सा गलत है, कहली का यहाँ पर प्रकास ससलेशन में कारवन, डाइआकसाइड मुक्त होती है, क्या ये कास असलेशन में सौर उर्जा को रास है निक उर्जा में रुपांतरन हो जाता है तो यहाँ पर जो है कौँछा सही है कौँछा गलत है चलिए देख लेते हैं खैका उतर होगा असत्या, यहाँ पर खैका उतर भी असत्या होगा, गैका उतर सत्या और गैका सत्या, तो इसका मतलब आप समझ गयोंगे यहाँ पर, यह दसवाँ प्रस्ने आपका, और पहले कि यह दोनु क्या है, यह असत्या है, और खैवाला भी असत्या है, और गैवाला अभी सत्य है तो इस प्रकार से आप लिख सकते हैं उत्तर देखें यहाँ से लिखें इसके बाद है सही बिकल्प चुनिए तो आपका जो प्रसने होगा ग्यारवाँ प्रसने है पादप के किस भाग द्वारा प्रकास तसलेशन है तो वायू से कारबन डायाकसाइड ली जात है बचो वायू मंडल से मुक्यता जिस भाग द्वारा पादप कारबन डायाकसाइड प्राप्त करते हैं वह है और कौन सा है हुआ यहाँ पर चार ओप्सन है जड़ तना पुस्प या पतियां तो उतर लिखेंगे आप पतियां क्या लिखेंगे उतर में पतियां यह आपक लेकन दबा दें बचो ताकि आपको आने वाली परतेक पार्ट की वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे और लगातार देखते रहें कक्सा साथ विज्ञान यानि साइन्स के सभी पार्टों के प्रसनुतर हमारे साथ तो आज के लिए इतना काफी है बचो मिलते हैं फिर अगले पार्ट के प्रसनुतर हमारे साथ अगली वीडियो में आपका दिन सुभ हूँ